यह है गाइस 2023 की all new Jawa 42 Bobber B S six phase two E twenty model. आज मैं इसका फुली डिटेल्स में रिव्यू करने वाला हूँ। सो आज हम बात करेंगे इस बाइक के न्यू फीचर्स एंड अपडेट्स के बारे में। प्राइस बढ़ने के बाद इस बाइक की ओवरऑल ऑन रोड प्राइस क्या है, माइलेज कितने देती है, टॉप स्पीड कितनी है, सारी जानकारी दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल्स में देने वाला हूँ। Before we start this review special thanks to Green Gears Mobility LLP. अगर आपको जावा का कोई भी प्रोडक्ट देखना है तो शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। So we can start this review. Start करते हैं वॉक अराउंड से। एक बार आप इस बाइक का साइड लुक चेकआउट कर लो। कुछ ऐसा इस बाइक का साइड लुक है। फ्रंट लुक की बात की जाए तो कुछ इस टाइप का इस बाइक का फ्रंट लुक है। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। तो हेडलाइट के साइड में यहाँ पर आपको क्रोम की फिनिशिंग मिलती है। हेडलाइट की बात की जाए तो बीच में आपको 42 की ब्रांडिंग मिलती है। जैसे इस की को मैं ऑन करता हूँ तो वैसे ही इसके एलईडी डीआरएल जो है वो ऑन होते हैं। हेडलाइट की बात की जाए तो फ्रंट में आपको स्प्लिट एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलता है, जो कि नाइट के अंदर इसकी विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत ही अच्छी मिलेगी। इंडिकेटर्स की बात की जाए तो साइड में यहाँ पर आपको राउंड शेप एलईडी इंडिकेटर्स का सेटअप मिलता है। कुछ इस टाइप से ये जो है ऑन होते हैं। बाकी बीच में हमारी लगेगी नंबर प्लेट, यहाँ पर आप देख लो। सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 37 mm डायमीटर के टेलीस्कोपिक फोर्क सस्पेंशन का सेटअप मिलता है, जो कि खराब रास्तों के ऊपर आपको काफ़ी अच्छा कंफर्ट देने वाले हैं। मडगार्ड की बात की जाए तो मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का जो है मडगार्ड है, जो कि आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ मिलता है। तो ड्यूअल टोन कलर के साथ इस बाइक का जो है मडगार्ड है। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 280 mm का डिस्क सेटअप मिलता है, जो कि एबीएस के साथ आता है। बाकी ये इसके एबीएस की रिंग, साइड में आपको बाइब्री के कैलिपर्स मिलते हैं, जो कि यार बहुत ही अच्छे कैलिपर्स है। टायर साइज की बात की जाए तो फ्रंट में आपको 100 बाई नाइनटीन एटीन के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 18 inch diamond cut alloy wheel setup के साथ आते हैं। इसके ऊपर क्लासिक लेजेंड 42 की ब्रांडिंग है। तो ये इस बाइक का पहला अपडेट है। मिरर्स की बात की जाए तो साइड में आपको बार एंड मिरर्स का सेटअप मिलता है, जो कि इसका लुक जो दोस्तों पर्सनली मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। इस बाइक के अंदर आपको सिंगल पाइप हैंडल बार का सेटअप मिलता है। बाकी ये इस बाइक की ग्रिप। बाकी इस बाइक का क्लच जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। आगे में इस बाइक का लो बीम, हाई बीम और पासिंग स्विच है। बाकी यहाँ पर इस बाइक के मोड एंड सिलेक्ट के बटन है और नीचे इस बाइक का turn indicator switch and on switch. Fully matte black colour के साथ इस बाइक का जो हैंडल बार है, जो कि थोड़ा बहुत ऊपर उठा हुआ है। मीटर कंसोल के साइड में क्रोम की फिनिशिंग है। इसके अंदर आपको USB charging port and C type का ऑप्शन भी मिलता है। ट्रैवलिंग करते समय आप अपना स्मार्टफोन जो है आराम से चार्ज कर सकते हैं। उस साइड की लुक की बात की जाए तो ये है इस बाइक का एक्सीलेटर, बाकी brake lever, engine kill switch, नीचे इस बाइक का hazard indicator switch and self start switch है। अभी जो आप इसके हज़ार्ड इंडिकेटर्स का लुक देख लो। सेफ्टी के लिए हज़ार्ड इंडिकेटर्स बहुत ही अच्छी बात है। तो कुछ इस टाइप का इसका लुक जो है निकल के आता है। रियर साइड का लुक भी आप देख लो।
इसके अंदर आपको सेमी डिजिटल मीटर कंसोल का सेटअप मिलता है। कुछ इस टाइप से जो है ऑन होता है। इंडिकेशंस की बात की जाए तो यहाँ पर आपको एबीएस की लाइट, न्यूट्रल की लाइट, बाकी साइड में यहाँ पर आपको लो फ्यूल इंडिकेटर की लाइट मिलती है। साइड में इसके टर्न इंडिकेटर की लाइट है। और भी इंडिकेशंस की बात की जाए तो यहाँ पर आपको low battery indicator, engine heat temperature and check engine की लाइट मिलती है। अभी हम बात करते हैं इसके इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो ऊपर में इस बाइक का आरपीएम मीटर है, बाकी बीच में इस बाइक का स्पीडोमीटर है, नीचे में इस बाइक का trip meter, gear shift indicator, odometer, नीचे इस बाइक का डिजिटल फ्यूल गेज है, बाकी टाइम क्लॉक। साइड में आपको साइड स्टैंड की इंडिकेशन मिलती है, जैसे इस बाइक का साइड स्टैंड जो है वो ऑन है। और भी फीचर्स की बात की जाए तो मोड के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको trip A, trip B, odometer, कुछ इस टाइप के इसके फीचर्स मिलते हैं। अभी हम बात करते हैं इस बाइक के की के बारे में। तो की के ऊपर यहाँ पर आपको जावा की ब्रांडिंग मिलती है। तो सिंपल सी इस बाइक की की है। बाकी ये इस बाइक का की पॉइंट, यहाँ पर हमारी की लगने वाली है। इस बाइक के अंदर आपको 12.5 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। दूसरे अपडेट की बात की जाए तो अभी से ये बाइक ई ट्वेंटी फ्यूल को सपोर्ट करती है। फुली क्रोम फिनिशिंग के साथ इस बाइक का फ्यूल कैप है जो कि मेटल बॉडी का है। फ्यूल टैंक के बीच में आपको बॉबर की ब्रांडिंग मिलती है जो कि इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक देती है। तीसरे अपडेट की बात की जाए तो अभी आपको इसके अंदर न्यू Chrome Black कलर मिलता है। फुल्ली क्रोम फिनिशिंग के साथ इस बाइक का जो फ्यूल टैंक है, फ्यूल टैंक का साइड लुक एक बार आप देख लो। फ्यूल टैंक के साइड में जावा की ब्रांडिंग है। बाकी ये इसके टैंक पैड जो हमारे थाइस को सपोर्ट करेंगे। सीट की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सिंगल सीट मिलती है जो कि इसकी कुशनिंग जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। 740 एम एम इसकी सीट हाइट है। यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी कुशनिंग मिलती है। ड्यूअल टोन कलर के साथ इसकी सीट है। सीट का साइड लुक एक बार आप देख लो। रियर साइड की बात की जाए तो इसका रियर मडगार्ड आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग के साथ इसका मडगार्ड है। रियर लुक की बात की जाए तो एक बार आप इस बाइक का रियर लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इसका रियर लुक है। स्टार्ट करते हैं रियर से। तो रियर में आपको राउंड शेप एलईडी टेललाइट का सेटअप मिलता है। बाकी उसी टाइप के इसके एलईडी इंडिकेटर से। बाकी बीच में हमारे लगेगी नंबर प्लेट। यह है इस बाइक का नंबर प्लेट रिफ्लेक्टर जो कि हमारी नंबर प्लेट को रिफ्लेक्ट करेगा। सेफ्टी के लिए बीच में इसका रिफ्लेक्टर है। रियर टायर की विड्थ की बात की जाए तो काफी अच्छी इसकी ग्रिप एंड विड्थ है। स्टार्ट करते हैं इस बाइक के साइड लुक से। तो कुछ इस टाइप का इसका साइड लुक है। स्टार्ट करते हैं इंजन के फ्रंट से। तो इंजन के फ्रंट में इस बाइक की रेडिएटर लिक्विड कूलिंग सिस्टम है जो कि हमारे इंजन को ठंडा करेगी। इसके दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिलता है जो कि सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। यह है इसका इंजन गार्ड जो कि आपको मेटल बॉडी के साथ मिलता है। 145 mm तक का इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। इंजन के साइड में इसका सिंगल हॉर्न का सेटअप है। अभी जो आप इसके हॉर्न की आवाज़ सुन लो। नेक्स्ट अपडेट की बात की जाए तो अभी जो आपको इसके अंदर बी एस सिक्स फ़ेज़ टू यानी O B D two E twenty F engine मिलता है। इसके अंदर आपको थ्री थर्टी फोर सी सी का single cylinder four stroke liquid cooled D O H C O B D two E twenty F engine मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करता है thirteen point sixty four P S की पावर और thirty two point seventy four N M तक का टॉर्क।
Total six speed gear box setup के साथ ये बाइक आती है। साइड में इसकी प्रोटेक्शन दी है पैरों को इंजन हिट से बचाने के लिए। रबर पैडिंग के साथ इस बाइक के एडजस्टेबल राइडर फुटरेस्ट और नीचे इस बाइक का सिंगल स्टैंड है। मैट ब्लैक कलर के साथ इस बाइक का एग्जॉस्ट है, जो कि मेटल बॉडी का है। साइड पैनल की बात की जाए तो फुल्ली फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का जो साइड पैनल है, इसके ऊपर आपको बॉबर 42 की ब्रांडिंग मिलती है। बाकी ये इसके साइड पैनल का लॉक। रियर में आपको monoshock absorber seven step adjustable suspension का सेटअप मिलता है। खराब राशि के ऊपर सस्पेंशन आपको काफी अच्छा कंफर्ट देने वाले है। फाइबर बॉडी के साथ इस बाइक का ओपन चेन कवर सेट है। इसके ऊपर टायर प्रेशर की इंफॉर्मेशन है कि दोनों टायर्स में आपको कितनी का हवा रखनी है। मेटल बॉडी के साथ इस बाइक का आपको स्विंग आर्म मिलता है। बाकी ये इस बाइक का रियर का चेन स्प्रॉकेट। अपोजिट साइड के लुक की बात की जाए तो अपोजिट साइड से इस बाइक का जो सेमी लुक है, टैंक के ऊपर आपको उसी टाइप की जावा की ब्रांडिंग मिलती है। साइड पैनल के ऊपर उसी टाइप की बॉबर 42 की ब्रांडिंग है। यहाँ से आप इसके कूलेंट को फिलअप कर सकते हैं। सेफ्टी के लिए साइड में इसका रिफ्लेक्टर है। फाइनली इस बाइक का इंजन जो है दोस्तों मैट ब्लैक कलर का हो चुका है। पहले ये क्रोम फिनिशिंग का था। यह है इसके सिलेंडर हेड का पार्ट जो कि फाइनली अपडेटेड हो चुका है। ओवरऑल ये था इस बाइक का इंजन। यह है इस बाइक के ब्रेक लीवर जिसके साइड में प्रोटेक्शन दी है पैरों को इंजन हिट से बचाने के लिए। यह है इस बाइक के adjustable rider foot rest. Side panel के ऊपर बॉबर 42 की ब्रांडिंग है। बाकी ये इसके साइड पैनल का लॉक। अभी मैं आपको इस बाइक के ड्यूअल एग्जॉस्ट का लुक दिखा देता हूँ। तो कुछ इस टाइप का इसका लुक है। ब्रेकिंग की बात की जाए तो रियर में आपको 240 mm का डिस्क सेटअप मिलता है, जो कि एबीएस के साथ आता है। बाकी ये इसके एबीएस की रिंग। साइड में इसके बाइब्रिक के कैलिपर से ड्यूअल चैनल एबीएस सेटअप के साथ ये बाइक आती है। रियर में 140 बाई 17 17 के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, जो कि 17 इंच ब्लैक कलर के diamond cut alloy wheel setup के साथ आते हैं। एक बार आप इसके diamond cut alloy wheel setup का लुक चेकआउट कर लो। कुछ इस टाइप का इसका लुक है। तो गाइज इस बाइक के सारे अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए। माइलेज की बात की जाए तो ये बाइक आपको 28 से लेकर 33 के एम तक का माइलेज देगी। टॉप स्पीड की बात की जाए तो ये बाइक आपको 133 के एम की टॉप स्पीड देगी। इस बाइक के बेसिक बॉडी डायमेंशन एक बार आप डिस्प्ले के ऊपर देख लो। Two lakh twenty six thousand इसकी एक शोरूम प्राइस है और two lakh sixty nine thousand इसकी ऑन रोड प्राइस है। अभी जो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लो।